हेलो दोस्तो तो आप सभी लोग ब्लॉक औरा में उड्रोल के लिए वेट कर रहे हैं यह पता है एंड हो सकते कि बहुत लोग कन्फूशन में हैं कि क्यों अभी उड्रोल नहीं हो रहा है तो आप लोग को बता दू कि जो हमारा पास्तारिक से जो उड्रोल रुका हुआ है उस 10 तरिक से लेके 10 तरिक तक बहाँ पर ओडिट हुआ था इंड उसके बाद और 24 घंट लगा था ओडिट रिपोर्ट हम लोग का वेबसेट में आने में एंड उसके बाद आप लोग जानते हैं कि 9 तरिक से लेके 15 तरिक तक जो इठेरियम का हाड़ फोग वहा था तो उसके लिए भी वेट हो रहा था है उसके बाद हम लोग का जो नाया कॉंट्रेक अड़र आया है फेरी प्रूफ के द्वारा इठेरियम 3.0 तो बहाँ पे अभी उड्डोल होने वाला था लेकिन इठेरियम का जो हाड़ फोग 15 तरिक को यानि काल ही खतम हुआ है आज अगर पके तो आज सुबा सुबा ही खतम हुआ है लेकिन वह खतम होने के बाद भी एठेरियम का जो ट्रांजेक्शन स्पीड है वह पेहले जैसा ही है थोरा बहुत फरक आया है 19-20 का फरक है यह जो गैस फी से वह भी निस का फरक आया है बहाँ पे तो अभी क्या है आप लोग को पता होता है लगबग 20,000 के आसपस ट्रांजेक्शन होता है पाल डे ब्लोक औरा में ठीक है तो अभी जितना अभी ट्रांजेक्शन होगा तो उसमें क्या होगा गैस फिस ज्यादा लगेगा इधेरियम का क्योंकि बहाँ पे गैस फिस अभी भी कम नहीं हुआ है और नहीं होगा है अभी यEak दीन का समय लगाए ठीक है तो अभी क्या होगा इथिरियम के साथ बाइनन्स या फिर्व ओलीओन का ब्रीज बनेगा ठीक है तो संभभ है किई ठीक सल्क में प्रूहन का अच्छा esf या फिर बीस तरीक के पहले-पहले हो जाएगा यह पक्का है तो आप लोग थोड़ा से उएट कहले जिए क्योंकि यह अभी टेक्निकल अग्रेडिशन चल रहा है आप लोगों के भलाई के लिए इन फ्यूचर का फ्यूचर भलाई के लिए ही ये प्रोसेस कर रहा है ब्लॉकोरा का कोल टीम क्योंकि आप लोग अगर पुईसा कामा रहे तो बो ट्रांजेक्शन फिश में बरबात ना हो तो बो भी ब्लॉकोरा देख रहा है तो आप लोग बने रहे हैं पॉजिटिव थिंक कि आरे भाई आभी भी की उद्ज़ो नहीं हो रहा है तो क्या कुछ दिक्कत हो रहा है कि नहीं तो इसलिए जो भी एक्ट्यल नॉलेज्ज है बोड़ नॉलेज लिजिए या फिर कोई भी आपका गुरूप में है तो गुरूप को एक गुरूप में यह मैसस स्थेयार ताकि उसको जो एक्चिल नॉलेज है इसका पीछे वो नॉलेज उसको मिले एंड बो भी थोरा शांद बेटे एंड आगे का जो प्रोसेस है काम का ब्लॉक और आमें बो करते रहे तो थेंक यू साथ बने रहे है